अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज के लेक्चर में हम चैप्टर नंबर नाइन एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स में रिएक्शन ऑफ बेंजीन के एतबार से स्टडी करेंगे। रिएक्शन ऑफ बेंजीन में आपने प्रीवियसली देखा क्योंकि बेंजीन एक इंतहाई ही स्टेबल और रिच इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड रखता है और extensive delocalization of electronic cloud की बदौलत उस पर अटैक आसानी से नहीं हो सकता। तो इलेक्ट्रोफाइल्स वो वाहिद जो स्पीशीज़ थी जो आसानी से अटैक कर सकती थी, लेकिन उनमें भी दो तरह की नौइयत थी, एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल्स और एक वीक इलेक्ट्रोफाइल्स। अब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल्स के पास वो सलाहियत थी कि बेंजीन के इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड जो पर अटैक कर सकें, जबकि वीक इलेक्ट्रोफाइल्स के पास ये इस्तिताअत नहीं थी। अब इसी चीज़ को हमने फिर डिफरेंट फॉर्म्स में स्टडी किया, मैकेनिज्म्स देखे और पैटर्न देखा कि किस तरह से जनरल पैटर्न अडॉप्ट होता है बेंजीन की रिएक्टिविटी का टुवर्ड्स इलेक्ट्रोफाइल। आज हम उसी पर एक इम्पॉर्टेंट जो पॉइंट हमारा रहता था वो हम देखेंगे और फिर रिएक्शंस को स्टडी करेंगे बाकायदा कि बेंजीन किस किस तरह के रिएक्शंस दे सकते हैं। रिएक्शंस ऑफ बेंजीन में हम आज देखेंगे general pattern of reactivity of benzene towards electrophile and again it is it includes a very important point. अब हमारे पास दो तरह के रिएक्शंस होते हैं, एक होते हैं एडिशन रिएक्शंस, एक होते हैं सब्सटीट्यूशन रिएक्शंस। बेंजीन के हवाले से बात की जाए तो बेंजीन एडिशन रिएक्शन बआसानी नहीं देती। क्यों नहीं देती? The addition product is not favourable because in its formation the characteristic stability of benzene is lost. क्यों आसानी से नहीं दे रही कि जब बेंजीन एडिशन प्रोडक्ट बनाती है और वो फेवर नहीं करती, क्यों नहीं करती? क्योंकि स्टेबिलिटी बेंजीन की, उसके कैरेक्टरिस्टिक फीचर वो प्रिजर्व नहीं रहते, वो रिटेन नहीं रहते, स्टेबिलिटी लॉस हो जाती है जब बेंजीन एडिशन रिएक्शंस परफॉर्म करती है, उसका क्लाउड डिस्टर्ब हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। जबकि अगर पॉसिबिलिटी देखी जाए तो फिर एक ही पॉसिबल प्रोडक्ट बच जाती है and that is the substitution product. The only possible product is the substitution product. अब सब्सटीट्यूशन क्या होती है कि एक ग्रुप का आना और दूसरे ग्रुप का चले जाना, तो इससे रिंग को कुछ फर्क नहीं पड़ता। तो सब्सटीट्यूशन रिएक्शंस के हवाले से या सब्सटीट्यूशन प्रोडक्ट की बात की जाए the stability of benzene is retained, उसके कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स रिटेन रहते हैं, बरकरार रहते हैं, स्टेबल रहते हैं, स्टेबिलिटी को कोई इफेक्ट नहीं होता। तो लिहाजा बेंजीन प्रेफर करती है कि वो एडिशन रिएक्शंस की बजाय सब्सटीट्यूशन रिएक्शंस आसानी से दे। ये नहीं है कि वो एडिशन देती ही नहीं है, एडिशन रिएक्शंस में भी आप रिएक्शन स्टडी करेंगे, लेकिन वो फेवर नहीं करती। फेवर वो सिर्फ सब्सटीट्यूशन रिएक्शंस को करती है क्योंकि उसमें उसकी कैरेक्टरिस्टिक स्टेबिलिटी वो रिटेन रहती है, उसे कोई इफेक्ट नहीं होता। इस चीज़ को आप समझ सकते हैं कि सब्सटीट्यूशन में ऐसा क्या होता है। ये आपके पास बेंजीन का रिंग है और उस पर जब इलेक्ट्रोफाइल का अटैक होगा तो ये इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड इलेक्ट्रोफाइल को ऑफर करेगा कि वो उसके साथ अटैच हो जाए बाय गिविंग इट्स इलेक्ट्रॉन्स, जो कुछ लम्हे के लिए तो बाहर आएंगे और इलेक्ट्रोफाइल को अटैच भी करेंगे, हाइड्रोजन भी रिमूव होगी, बाहर ओपन की एक्सपोज की जाएगी और इस तरह से कार्बोकैटायन जनरेट हो, जनरेट हो जाएगा। इसे हम कहेंगे बेंजीनोनियम आयन।
अब यही बेंजीनोनियम आयन फर्दर बेस के साथ जब रिएक्ट करता है तो बेस इस प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करती है, तो यहाँ से इलेक्ट्रोफाइल निकल रहा है, ये एच पॉजिटिव की सूरत में बाहर जाएगा जो अगेन एक इलेक्ट्रोफाइल है। आने वाला क्या था, वो भी इलेक्ट्रोफाइल, जाने वाला क्या है, वो भी इलेक्ट्रोफाइल। तो बेस इस, आपके पास एच पॉजिटिव को जब एक्सट्रैक्ट कर लेती है तो बी एच बना देती है। पीछे ये जो इसके इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो वापस रिंग में दोबारा चले जाते हैं। तो इस तरह से रिंग की जो कैरेक्टरिस्टिक स्टेबिलिटी है वो लॉस नहीं होती, वो रिटेन रहती है। बस हुआ क्या कि एक ग्रुप आया और दूसरा ग्रुप चला गया। तो replacement of one group by the other, it is in simple words we call as substitution. तो सब्सटीट्यूशन में ऐसा होता है, जबकि अगर एडिशन परफॉर्म की जाए तो आगे हम एडिशन के रिएक्शंस देखेंगे बेंजीन के एतबार से, तो वहाँ आपका ये कॉन्सेप्ट बहुत वाज़ेह हो जाएगा कि एडिशन में क्या होता है, टोटली प्रोडक्ट ही चेंज हो जाती है, क्योंकि वो उसका रिंग वैसे का वैसा नहीं रहता, स्टेबिलिटी नहीं रहती, रिटेन नहीं रहता, कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स प्रिजर्व नहीं रहते, तो ये फेवर नहीं करता कि एडिशन प्रोडक्ट बनाए। तो यहाँ से एक शॉर्ट क्वेश्चन भी आ जाता है important, why benzene prefer to give substitution reactions than addition reactions, कि बेंजीन क्यों प्रेफर करती है कि वो सब्सटीट्यूशन रिएक्शंस दे बनिस्बत एडिशन रिएक्शंस के। तो उसकी आप वजह बताएँगे, साथ आप ये कोट करेंगे मैकेनिज्म, तो आपका क्वेश्चन कवर हो जाएगा। दूसरा एक अहम सवाल एक और भी है, give the general mechanism of electrophilic aromatic substitution reactions, कि आप जनरल मैकेनिज्म बताएँ Electrophilic Aromatic Substitution Reactions का। आपने अभी ये मैकेनिज्म पढ़ा है और प्रीवियस लेक्चर में भी इसे डिटेल में पढ़ा था कि इसके अंदर कौन-कौन से स्टेप्स शामिल होते हैं, उनकी बाकायदा हमने हेडिंग्स पढ़ी थी, स्टेप्स शामिल किए थे। तो ये वो जनरल मैकेनिज्म है जो आप इस क्वेश्चन में लिखेंगे और ये बाज़ औकात पूछ लिया जाता है कि मैकेनिज्म बताएँ जनरल, तो फिर आपने उसमें ध्यान रखना है प्रोडक्ट का और तमाम स्टेप्स का। तो ये आपके पास जनरल पैटर्न ऑफ रिएक्टिविटी था जो हमने देखा कि बेंजीन की नेचर क्या है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, फिर वो किसको ऑफर कर सकता है कि वो रिएक्शन कर सके और फिर किस तरह का रिएक्शन पॉसिबल है। तो हमने यहाँ से ये नतीजा निकाला कि बेंजीन के मेजर दो तरह के रिएक्शंस होते हैं, एक सब्सटीट्यूशन और एक एडिशन। सब्सटीट्यूशन वो खुशी से देता है, एडिशन वो जरा नाराजगी के साथ देता है। तो आगे देखते हैं कि ये कैसे ये काम होते हैं। रिएक्शंस ऑफ बेंजीन के हवाले से देखा जाए तो benzene generally give two types of reactions. Majorly ये दो तरह के रिएक्शंस दे सकती है, एक Electrophilic Aromatic Substitution Reactions और दूसरे addition reactions. Electrophilic Aromatic Substitution Reactions में आप फोर रिएक्शन स्टडी करेंगे जिस जिनका अहम मकसद सब्सटीट्यूशन है, यानी इलेक्ट्रोफाइल आने वाला भी इलेक्ट्रोफाइल होगा, जाने वाला भी इलेक्ट्रोफाइल होगा, replacement of one group by the other, that is Electrophilic Aromatic Substitution Reactions nature. So सबसे पहली जो इसमें आप रिएक्शन की नेचर स्टडी करेंगे वो है हेलोजिनेशन।
फिर सेकंड में आप नाइट्रेशन देखेंगे, थर्ड में सल्फोनेशन और फोर्थ में फ्राइडल क्राफ्ट रिएक्शन। ये चारों रिएक्शंस अपनी अपनी नेचर के एतबार से इंतहाई इंपॉर्टेंट हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और लॉन्ग के एतबार से भी। शॉर्ट में तो कोई एक आपसे पूछ लिया जाएगा, लॉन्ग में आ जाए तो कोई दो को एक साथ यकसा पूछा जा सकता है कि हैलोजिनेशन बताएं, नाइट्रेशन भी बताएं बेंजीन की, या नाइट्रेशन और सल्फोनेशन बताएं बेंजीन की, या सिंपल सा पूछा जा सकता है कि हैलोजिनेशन बताएं, नाइट्रेशन भी बताएं बेंजीन की, या नाइट्रेशन और सल्फोनेशन बताएं बेंजीन की, या सिंपल फ्राइडल क्राफ्ट एक तन तनहा ही एक वसी टॉपिक है लॉन्ग क्वेश्चन के एतबार से, तो ये अकेले ही पूछ लिया जाता है। तो ये इंतहाई इंपॉर्टेंट और बहुत आसान रिएक्शंस हैं। आपने जनरल मैकेनिज्म स्टडी किया है और उसके फीचर समझ लिए हैं तो ये समझना कोई मुश्किल नहीं है। सेकंड कैटेगरी जो ये दे सकते हैं वो है एडिशन रिएक्शंस। अब एडिशन रिएक्शंस में क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं? रिडक्शन का अमल है, हेलोजिनेशन है, कंबशन भी ये करते हैं और ऑक्सीडेशन जैसा फिनोमेना भी ये शो करते हैं। एडिशन रिएक्शंस में क्या होगा कि कैरेक्टरिस्टिक स्टेबिलिटी बेंजीन की प्रिजर्व नहीं रहेगी, जबकि Electrophilic Aromatic Substitution Reactions में कैरेक्टरिस्टिक स्टेबिलिटी लॉस नहीं होगी, वो रिटेन रहेगी। इस चीज को आप बाकायदा रिएक्शंस में भी देखेंगे। अभी तो हम Electrophilic Aromatic Substitution Reactions को वन बाय वन स्टडी करेंगे, then जब हम एडिशन पर आएंगे तो वहां आपको आ, ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा, वाज़ेह हो जाएगा आप पर कि किस तरह से बेंजीन का रिंग मुतासर हो रहा है जब एडिशन करता है और किस तरह से वो रिटेन रह रहा है जब वो सब्सटीट्यूशन के अमल से गुजरता है। तो आज हम Electrophilic Aromatic Substitution Reaction में पहला रिएक्शन स्टडी करेंगे, that is halogenation. Halogenation के हवाले से बात की जाए तो जिस तरह आप हाइड्रोजनेशन का अमल पढ़ते थे कि addition of hydrogen to a compound, इसी तरह हेलोजिनेशन भी है। पहले तो इस नाम को देख लेते हैं, Electrophilic Aromatic Substitution Reactions क्या है। सब्सटीट्यूशन रिएक्शन के बारे में अभी बताया आपको मैंने कि replacement of one group by the other, एक ग्रुप का आना दूसरे ग्रुप का चले जाना, इस चीज, इस रदो बदल को, इस तब्दीली को, इस रिप्लेसमेंट को सब्सटीट्यूशन कहते हैं रिएक्शंस के एतबार से। अब कि, क्या चीज सब्सटीट्यूट हो रही है? सिस्टम तो एरोमेटिक है, आप क्लास ही एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स की पढ़ रहे हैं तो एरोमेटिक तो मस्ट आना है। इलेक्ट्रोफिलिक वर्ड यहाँ पे यूज हो रहा है, वो इसलिए यूज हो रहा है कि सब्सटीट्यूट होने वाला इलेक्ट्रोफाइल है, यानी आने वाला भी इलेक्ट्रोफाइल है और जाने वाला भी इलेक्ट्रोफाइल है। तो आने वाला इलेक्ट्रोफाइल आपने जैसे कि नौइयत देखी, नेचर देखी कि structure of benzene is highly highly stable, having extensive delocalization of electronic cloud, तो इसे कोई आम इलेक्ट्रोफाइल तो उस पर हमला करने से रहा, तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल ही आपके पास आएगा और अपनी जगह बनाएगा बेंजीन में, और फिर वीक इलेक्ट्रोफाइल बेंजीन में से निकल जाएगा। तो पहली हम कैटेगरी जो पढ़ेंगे that is halogenation. Halogenation क्या होती है? The introduction of halogen group in benzene ring is called halogenation. यानी बेंजीन रिंग में हैलोजन ग्रुप का ऐड होना, इंट्रोड्यूस होना, उसे हम क्या कहते हैं सिंपल वर्ड्स में? हेलोजिनेशन।
अब कोई भी रिएक्शन बगैर किसी कैटलिस्ट और कंडीशन के पॉसिबल नहीं है, ना ही वो प्रोसीड करता है। तो benzene it reacts with the halogen in the presence of a catalyst like F E B R three ferric tribromide जो कि F E C L three भी हो सकता है फेरिक ट्राइक्लोराइड या एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड AlCl3 या एल्यूमिनियम ट्राइब्रोमाइड AlBr3 तो एटसेट्रा यानी बेंजीन हैलोजन के साथ जब रिएक्ट करता है तो किन कैटलिस्ट की मौजूदगी में करता है? या तो वो आयरन के हैलाइड्स होते हैं या वो एल्यूमिनियम के हैलाइड्स होते हैं और हैलाइड में क्लोरो और ब्रोमो ग्रुप्स कॉमनली यूज होते हैं। अब हैलोजन चार तरह के होते हैं, fluorine, chlorine, bromine and iodine. आप क्लोरीन और ब्रोमीन की बात करें तो हम उसे कहेंगे क्लोरिनेशन या bromination. Chlorination and bromination they are doing the normal reactions, यानी आप बेंजीन की जब क्लोरिनेशन करेंगे या ब्रोमिनेशन करेंगे तो वो नॉर्मल रिएक्शंस जो है फॉलो करेगी। बट जब हम फ्लोरीन की बात करते हैं, फ्लोरिनेशन करते हैं, तो reaction is too vigorous to control, तो वो कंट्रोल करना ही हमारे बस में नहीं होता। और लास्टली जो हमारा एक और हेलोजन है वो है आयोडीन। आयोडीनेशन अगर करें तो it gives the poor yield, तो हमारे रिएक्शन के अंदर इंडस्ट्री के हवाले से हमें टाइम भी बचाना है, हमें जो है यील्ड भी ज़्यादा चाहिए, तो ये इसमें ये आयोडीन फॉल नहीं करता। तो ज़्यादातर रिएक्शंस में आप क्लोरीन या ब्रोमीन के मॉलिक्यूल्स ही ऐड होते हुए देखेंगे। जनरल रिएक्शन देखते हैं। सबसे पहले ये बेंजीन है और उसमें आप ब्रोमीन को ऐड कर रहे हैं। याद रहे जो भी हेलोजन आप ऐड करेंगे उसी नेचर का कैटलिस्ट आप ऐड करेंगे रिएक्शन के अंदर। अगर ब्रोमीन इस्तेमाल कर रहे हैं तो कैटलिस्ट में भी ब्रोमीन होगा, अगर आप क्लोरीन इस्तेमाल कर रहे हैं तो कैटलिस्ट में भी क्लोरीन इस्तेमाल होगी। यानी बेंजीन में जब ब्रोमीन को ऐड किया जाता है, इसकी ब्रोमिनेशन की जाती है, तो F E B R three iron का ट्राइब्रोमाइड का कैटलिस्ट फेरिक ट्राइब्रोमाइड इसे इस्तेमाल किया जाता है। और होगा क्या, अब इस रिंग में हर कार्बन के पास एक हाइड्रोजन है, वो हाइड्रोजन इस बी आर में से दो बी आर हैं, ये बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, एक बी आर को लेकर क्या बना देती है फर्दर प्रोडक्ट में एच बी आर. पीछे जो एक ब्रोमो ग्रुप रह जाता है वो पॉजिटिव चार्ज के साथ होता है, वो आकर जो है हाइड्रोजन को रिप्लेस करता है और उसकी जगह ले लेता है। और इस तरह से इसका इंट्रोड्यूस होना to in the benzene ring, इसे हम सिंपल वर्ड्स में हेलोजनेशन कहते हैं। क्योंकि ब्रोमीन ऐड हो रही है तो हम इसे ब्रोमिनेशन कहेंगे और इस कंपाउंड का नेम बनेगा ब्रोमो बेंजीन। अब यही टर्म और यही कंडीशंस आप क्लोरीन के लिए भी अडॉप्ट करेंगे कि बेंजीन आप लेंगे, उसमें क्लोरीन को ऐड करेंगे, क्योंकि अब आपके पास नेचर ऑफ हेलोजन डिफरेंट है तो नेचर ऑफ कैटलिस्ट भी बदल जाएगी। आप फेरिक ट्राइक्लोराइड का इस्तेमाल करेंगे, उसी तरह से क्या होगा कि ये क्लोरीन और क्लोरीन का बॉन्ड ब्रेक होगा, एक क्लोरीन यहाँ से एक हाइड्रोजन को लेकर HCl बना देगी, दूसरी क्लोरीन आकर उसकी जगह ले लेती है, तो जो आपके पास प्रोडक्ट बनती है वो है क्लोरोबेंजीन। तो इस तरह से ये जनरल रिएक्शन होता है, that is very very simple. आपने देखा कि आने वाला भी जो है इलेक्ट्रोफाइल है और जाने वाला भी इलेक्ट्रोफाइल है। आने वाले की नेचर स्ट्रांग है, जाने वाले की नेचर वीक है।
अब हम इसमें बाकायदा जनरल रिएक्शन तो हमने पढ़ लिया, अब हम इसका मैकेनिज्म देखेंगे कि मैकेनिज्म कैसे फॉलो होता है। The actual halogenating agent is X plus. Actually जो हेलोजिनेटिंग एजेंट है वो हमारा हेलोजिनोनियम आयन है, which may be chloro group, which may be bromo group, depending on the nature कि आप किसका इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर क्लोरो ग्रुप का इस्तेमाल करेंगे तो सी एल प्लस आ जाएगा, अगर ब्रोमो ग्रुप का इस्तेमाल करेंगे तो बी आर प्लस आ जाएगा। Is form by the following mechanism. ये जो एक्स प्लस है, आपने लास्टली जब आप, अ, जनरली इलेक्ट्रोफाइल्स के और उसके नेचर के बारे में पढ़ रहे थे तो आपने ई प्लस साइन देखा था। वो ई प्लस साइन में आज आपने पहली एग्जाम्पल इलेक्ट्रोफाइल में हेलो, अ, जीनोनियम आयन की पढ़ी है, जिसमें क्लोरोनियम आयन और ब्रोमोनियम आयन आ जाते हैं। अब इसके साथ काम होता है, एक्चुअली ये एक्टिव होता है। तो स्टेप हेलो, अ, जीनोनियम आयन की पढ़ी है, जिसमें क्लोरोनियम आयन और ब्रोमोनियम आयन आ जाते हैं। अब इसके साथ काम होता है, एक्चुअली ये एक्टिव होता है। तो step number one, step number one वही, अ, सबसे पहली, क्योंकि बेंजीन का रिंग इतना स्ट्रांग और स्टेबल है, उसके लिए सबसे पहली चीज जो दरकार है वो है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल की फॉर्मेशन। तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा, फॉर्मेशन ऑफ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल। चूंकि हम हेलोजिनेशन कर रहे हैं तो उसमें हमारे पास iron as a catalyst use होती है, तो पहले हमें स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल बनाना है। तो हेलोजन एक्स टू हेलोजन, इसमें F E x three use होगा। आप एक्स यूज कर रहे हैं तो एक्स यहाँ पे आएगा, अगर क्लोरीन यूज कर रहे होते तो क्लोरीन आता, अगर ब्रोमीन यूज कर रहे होते तो ब्रोमीन आप कैटलिस्ट में ही ऐड करते साथ। अब क्या होता है कि एफ ई एक्स थ्री इन इस एक्स टू में से एक एक्स को लेकर F E x four negative base बना देता है, जो आगे फर्दर स्टेप में यूज होगी, और एक एक्स जो पॉजिटिव चार्ज के साथ रह जाती है उसे हम हेलोजिनोनियम आयन कहते हैं। ये इलेक्ट्रोफाइल है जिसने फर्दर अटैक करना है बेंजीन रिंग पर। अब आपने ये जनरल एग्जाम्पल पढ़ी, अब अगर आप इसे, आ, एग्जाम्पल के तौर पर लें तो इसमें क्लोरीन आप ले लेते हैं एक्स की जगह पर, तो क्लोरीन में जो आप कैटलिस्ट ऐड करेंगे वो F E C L three होगा। और इसी तरह क्लोरीन, क्लोरीन का जो बॉन्ड ब्रेक होता है तो एक क्लोरीन पॉजिटिव चार्ज के साथ आपको इलेक्ट्रोफाइल की सूरत में मिलती है, जिसे हम क्लोरोनियम आयन कहते हैं। और एक जो क्लोरीन का ग्रुप है वो आपके पास F E C L three के पास जाकर अटैच हो जाता है, तो ये बनता है F E C L four negative tetrachloroferrate ion, जो कि बेस के तौर पर आगे मजीद रिएक्शन में, अ, मैकेनिज्म के दौरान इस्तेमाल होगा। स्टेप बाय स्टेप काम होगा, एक दफा इलेक्ट्रोफाइल यूज होगा, एक दफा बेस यूज होगी, होंगे दोनों यूज, और इस तरह से हमारा काम होगा। पहला काम, पहला मकसद हासिल हो गया कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल जनरेट हो चुका है। Second step, attack of electrophile on the benzene ring. अब इसका अटैक करवाना है, तो ये बेंजीन रिंग है, इसमें आप, अ, जो है आपने भी ऊपर इलेक्ट्रोफाइल बना लिया है क्लोरोनियम आयन, उसका अटैक करवाएंगे तो ये इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड इसको जगह देगा, अपना रिंग, रिंग से बाहर आएगा और क्लोरोनियम आयन को आपके अपने साथ अटैच कर लेगा, यानी आने वाले इलेक्ट्रोफाइल को ये welcome करेगा। तो तीन चीजें आपने याद रखनी है कि पहला काम आपने आने वाले इलेक्ट्रोफाइल को इस बॉन्ड को बाहर निकाल कर जगह दी, अटैच कर लिया। सेकेंड, इस कार्बन पर जो हाइड्रोजन थी उसे आपने एक्सपोज कर लिया, ओपन कर लिया।
तीसरा, क्योंकि कार्बन, इस वाली कार्बन का बॉन्ड छिन चुका है, इलेक्ट्रॉन्स जा चुके हैं, तो ये इस पर जो है कमी आ चुकी है, तो ये जख्मी हो चुकी है, तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा जिसे हम कहते हैं कार्बोकैटायन। तो ये कार्बोकैटायन बना है, ये एक रिएक्शन इंटरमीडिएट है जो कुछ टाइम के लिए रहेगा और बाद में जो है वापस स्टेबल हालत इख्तियार कर लेता है। तो स्टेप नंबर टू अटैक तो हो गया, अब स्टेप नंबर थ्री की बारी है। स्टेप नंबर थ्री में क्या होता है, addition of base and recovery of catalyst. अब वही आपने जो इंटरमीडिएट देखा था उसमें आप F E C L four negative जो आपकी बेस बनी थी वो ऐड करेंगे। अब ये F E C L four negative ये कैसे काम करेगी, ये यहाँ से प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट कर लेगी। अब यानी F E C L three में से एक क्लोरीन अजाफी है, ये एक क्लोरीन का ग्रुप जो है हाइड्रोजन को लेकर प्रोटॉन की सूरत में, एच पॉजिटिव की सूरत में, यानी अपने इलेक्ट्रॉन लेकर नहीं जाएगा, तो ये एच पॉजिटिव की सूरत में जो है ये सी एल के साथ मिलकर बनाता है एच सी एल, एक चीज। अब ये जो बॉन्ड है, जब इसने इस पर अटैक किया, इसको निकाल कर ले गया, अब पीछे ये जो बॉन्ड है हाइड्रोजन का, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये वापस रिंग में चले जाते हैं। दूसरा काम, यानी ये रिंग में चले गए तो ये आप देखते हैं, देख रहे हैं प्रोडक्ट में बॉन्ड वापस आ चुका है। तीसरी चीज, ये जो पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हुआ था और कार्बोकैटायन बनी थी, जब बॉन्ड वापस, इलेक्ट्रॉन्स वापस आ जाते हैं रिंग में तो ये खत्म हो जाता है। तो अगेन यहाँ पे आपको तीन काम करने हैं, हाइड्रोजन को निकालना है, बॉन्ड को वापस शिफ्ट करना है और पॉजिटिव चार्ज को खत्म करना है। तो इस तरह से आपके पास F E C L three बचेगा और साथ एच सी एल बनेगा। तो ये F E C L three वही कैटलिस्ट है जिससे आपने रिएक्शन को प्रोसीड किया था, स्टार्ट लिया था। कैटलिस्ट, इस कैटलिस्ट के इस्तेमाल से आपने स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल और बेस बनाई है जो फर्दर फिर रिएक्शन में इस्तेमाल हुई। इसीलिए इसे हम एडिशन ऑफ बेस कह रहे हैं क्योंकि ये बेस ऐड हो रही है, और रिकवरी ऑफ कैटलिस्ट कह रहे हैं कि इसमें कैटलिस्ट रिकवर भी हो जाता है। तो ये हमारे पास एक जनरल बिहेवियर होता है हेलोजिनेशन का। अब कुछ ये तो था बेंजीन रिंग विदाउट सब्स्टिट्यूएंट, कोई आपके पास कोई साइड चेन नहीं थी। अब अगर कोई साइड ग्रुप लगा हो तो होता है हेलोजिनेशन का। अब कुछ ये तो था बेंजीन रिंग विदाउट सब्स्टिट्यूएंट, कोई आपके पास कोई साइड चेन नहीं थी। अब अगर कोई साइड ग्रुप लगा हो तो उसमें हेलोजिनेशन कैसे होगी? When alkyl benzenes are treated with chlorine or bromine in the presence of sunlight, only the alkyl groups are substituted. अगर रिंग तन तनहा है तो फिर रिंग का जो पैटर्न है हेलोजिनेशन का वो ऊपर वाले मेथड के थ्रू फॉलो होगा। लेकिन अगर रिंग के साथ कोई साइड पे अल्काइल ग्रुप लगा हुआ है और फिर आप उसकी हेलोजिनेशन करना चाह रहे हैं तो फिर रिंग को कुछ नहीं होगा। रिंग को पहले भी कुछ नहीं हुआ था, रिंग में कोई चीज जो है तब्दीली का शिकार नहीं होगी। तो सिर्फ और सिर्फ रिंग के साथ जो आउटसाइड में जो ग्रुप अल्काइल का लगा हुआ है वो आपका हेलोजिनेट होगा। अब देखें आप, ये टोलोइन है, सी एच थ्री का ग्रुप जिसे मिथाइल बेंजीन टोलोइन स्पेशली कहते हैं। इस सी एच थ्री में तीन हाइड्रोजन हैं जो वन बाय वन करके हेलोजन से रिप्लेस हो सकते हैं। तो बारी बारी यही रिप्लेस होंगे और प्रोडक्ट्स बनाएंगे, जो अगेन ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आ जाता है शॉर्ट के तौर पर। तो आप इसमें क्लोरीन ऐड करें, सनलाइट की मौजूदगी में ये रिएक्शन होगा। ये एक सब्सटीट्यूशन का, एक रिप्लेसमेंट का एक रिएक्शन है कि हाइड्रोजन एक निकलेगी, एक Cl को लेगी और HCl बना देगी, पीछे इसमें CH2 रह जाएगा जो आप आगे देख सकते हैं, और एक इनकमिंग जो H की जगह पे Cl आया वो आप देख सकते हैं साथ लग गया। अब इस CH2 को बेंजीन के साथ अगर आप स्टडी करें तो इसे बोलते हैं बेंजाइल, क्योंकि साथ क्लो, क्लोरो ग्रुप लगा हुआ है तो उसे क्लोराइड कहेंगे, बेंजाइल क्लोराइड। तो ये पहली प्रोडक्ट जब पहला हाइड्रोजन रिप्लेस होता है पहले हेलोजन के साथ तो ये आपके पास बेंजाइल क्लोराइड की प्रोडक्ट बनती है। अभी भी इसमें दो हाइड्रोजन स्टिल रिप्लेसेबल हैं तो उन्हें देखेंगे कि वो कैसे काम करेंगी। अब जो आपने प्रोडक्ट देखी थी बेंजाइल क्लोराइड, उसको आप स्टार्टिंग लेंगे, उसमें उसी तरह क्लोरीन और सनलाइट की कंडीशन देंगे, तो अब ये एक और हाइड्रोजन एक Cl के साथ निकल जाएगी HCl, और यहाँ पे क्योंकि एक हाइड्रोजन चली गई तो ये CH में कन्वर्ट हो जाएगा, जो आगे आप देख सकते हैं CH, और ये एक Cl था, एक और Cl आ गया तो ये Cl2 बन गया। अब इसे हम बोलते हैं बेंजल क्लोराइड। तो ये बेंजल क्लोराइड है। अब बेंजल क्लोराइड में एक और हाइड्रोजन अभी भी स्टिल रहती है, रिप्लेस हो सकती है, तो इसे आप ले आएंगे दोबारा, इसमें फिर क्लोरीन डालेंगे, सनलाइट की कंडीशन देंगे, तो ये हाइड्रोजन और ये Cl मिलकर HCl बना देंगे। अब कोई हाइड्रोजन यहाँ पे नहीं रहेगी क्योंकि ये जा चुकी है, तो आगे क्या बनेगा, C और एक क्लोरीन इजाफी और आ गई तो Cl3, और इसे हम बोलते हैं बेंजोट्राई क्लोराइड। तो इस तरह आपने देखा कि जब साइड चेन कोई अटैच होती है बेंजीन के साथ तो फिर वो हेलोजिनेट होती है, रिंग पर कोई इफेक्ट नहीं होता। तो आपसे वो पूछ सकता है कि how alkyl benzenes are halogenated, तो फिर आपने समझ आना है कि आपसे वो बेंजीन के साथ किसी अल्काइल ग्रुप की हेलोजिनेशन मांग रहा है, तो आप टोलेन की हेलोजिनेशन के ये तीनों स्टेप्स लिखेंगे, बाकायदा उनके प्रोडक्ट्स के नाम के साथ मेंशन करेंगे। This is all about for the halogenation reaction regarding the aromatic substitution reaction of electrophilic nature. Best of luck.